नमस्कार मित्रों, मैं हूं सूर्यकांत द्विवेदी। शारदीय नवरात्र के अवसर पर आज मैं आपसे चर्चा करूंगा कि आप किस तरह अपने घर पर सूक्ष्म तरीके से देवी यज्ञ कर सकते हैं। चूँकि कोरोना काल चल रहा है, इस कोरोना काल में पंडित आपको उपलब्ध हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में जब पंडित उपलब्ध नहीं हो तो आप कैसे अपने घर पर सूक्ष्म हवन कर सकते हैं। सर्वप्रथम दाएं हाथ पर कुछ पीले चावल रखकर संकल्प करें कि हे भगवती, हम अपने गोत्र, अब गोत्र का नाम लीजिए, अपने पूरे परिवार के साथ आपका यज्ञ कर रहे हैं। हे देवी, हमारे इस यज्ञ को स्वीकार कीजिए और हमारे घर में सुख शांति, सुख समृद्धि, आरोग्यता प्रदान कीजिए। इन चावल को आप किसी एक कटोरी में या थाली में छोड़ दीजिए और उसके बाद कपूर और लकड़ियों के साथ हवन प्रारंभ कीजिए। सर्वप्रथम आप अग्नि प्रज्वलित कीजिए, उसके बाद भगवान गणपति का, हनुमान जी का, शंकर जी का, विष्णु जी का, इन सब का ध्यान कीजिए और अग्नि देवता का ध्यान कीजिए। उसके बाद कुछ आहुतियाँ अनिवार्य रूप से होती हैं, वो अनिवार्य रूप से घी की आहुतियाँ आप दीजिए कि ओम प्रजापते स्वाहा इदम प्रजापते नमम, ओम इंद्राय स्वाहा इदम इंद्राय नमम, ओम अग्ने स्वाहा इदम अग्ने नमम, ओम सोमाय स्वाहा इदम सोमाय नमम, ओम भू स्वाहा इदम अग्ने नमम, ओम भू स्वाहा इदम वायवे नमम, ओम स्वय स्वाहा इदम सूर्याय नमम, ओम ब्रह्मणे स्वाहा इदम ब्रह्मणे नमम, ओम विष्णवे स्वाहा इदम विष्णवे नमम, ओम श्रिये स्वाहा इदम श्रिये नमम, ओम षोडश मातृभ्यो स्वाहा इदम मातृभ्यो नमम। ये मंत्र हैं। अगर आपको लगता है कि ये मंत्र में हम नहीं कर पाते हैं तो आप 5 मंत्र की कोई से भी 5 मंत्र जो आपको याद हैं उनकी आप आहुति दे सकते हैं। अन्यथा आप ओम नवग्रह महाराज नमो नमः ये करके आहुतियाँ दीजिए। ओम अग्नि स्वाहा, इस तरीके से आहुतियाँ दीजिए। जो नवरात्रि के काल में आपने जप किए हों तो उस जप मंत्र का जो भी आपने किया हो तो आप 3 आहुतियाँ उसकी अर्पित कीजिए। जैसे आपने ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्चे की की है तो ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्चे की 3 आहुतियाँ करेंगे। बहुत सूक्ष्म तरीका मैं आपको बताता हूँ कि 3, 5, 7, 11, 13, 16, 21, 33, 51 और 101 आहुतियों से हवन हो सकता है। हवन में अच्छा ये होगा कोरोना काल में कि आप अर्घला स्रोत से हवन कीजिए और उसमें विशेष रूप से विदेही देवी कल्याणम विदेही परमम शिवम, इससे हवन कीजिए। हवन के बाद आप कुछ आहुतियाँ महामृत्युंजय की, भगवान शंकर की अर्पित कीजिए। ये तीन मंत्रों के जाप से होगा, 3 मंत्र पढ़ेंगे तो पढ़े जाएंगे। और उसके बाद सरसों के तेल की 3 बूंदें आप अग्नि में समर्पित कर दीजिए। उसके बाद देवी का जो भी भगवती का आपने प्रसाद किया है वो प्रसाद अर्पित कीजिए और उसके बाद आरती कर दीजिए। ये सूक्ष्म तरीका है देवी भगवती के यज्ञ का। यज्ञोपरांत आप परिक्रमा अवश्य कीजिए और कन्यालंकरण का भोग उसके बाद, यज्ञ के बाद आप कीजिए। यदि आपको 9 कन्याएं नहीं मिलती हैं तो आप 3 कन्याएं ले सकते हैं। 3 कन्याओं का आप भोग लगा सकते हैं। सर्वप्रथम उनके चरण पूजन कीजिए, उनके कलावा बांधिए, उनके बिंदी लगाइए, उनको जो आपको उपहार देने हैं वो उपहार दीजिए, चुनरी पहनाइए। और इन 3 देवी शक्तियों महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती के प्रतीकात्मक रूप से ये 3 देवियाँ, इनमें से कोई एक देवी जो आपको लगता है, वैसे तो तीनों का ही सम्मान कीजिए, उनको एक अधिष्ठात्री मानते हुए को अधिष्ठात्री मानते हुए उनके हाथ में एक सुपारी दीजिए और प्रार्थना कीजिए कि हे भगवती, हमारे घर में कल्याण हो, सुख शांति हो, सुख समृद्धि हो। और उसके बाद जब कन्या पूजन हो जाए तो आप कलश विसर्जन की औपचारिकता, परंपरा और पूजन पद्धति के अनुसार उस महामाया का आशीर्वाद लेते हुए कलश विसर्जन कीजिए। कलश विसर्जन कैसे होगा कि आप कलश लीजिए हाथ में, ओम देवी प्रपन्ना त्रिपुष्पिषित मातर जगतो खिलस्य प्रसीद विश्वेश्वरी पाहि विश्वतुमेशी देवी चरचरस्य, अन्यथा ओम दुम दुर्गाय नमः, ओम दुम दुर्गाय नमः, ओम दुम दुर्गाय नमः। इसको कलश को लीजिए और कलश के जल को अपने ऊपर अभिसिंचित कीजिए। घर के चारों कोनों में, हर कमरे पर, किचन में, केवल बाथरूम को छोड़कर आप चारों कोनों में ओम दुम दुर्गाय नमः, ओम दुम दुर्गाय नमः, ओम दुम दुर्गाय नमः ये करते हुए आप जो है कलश विसर्जन कीजिए। कलश विसर्जन के बाद उसमें जो सुपारी हो वो सुपारी अपनी तिजोरी में रख दीजिएगा, सिक्का हो उसको भी तिजोरी में रख दीजिएगा। और उसमें आपने जो मौली बांधा हुआ है कलश पर, उस मौली को उतारिए और अपने बाजू पर बांध लीजिए और स्वयं पहन लीजिए। ये आपका रक्षा कवच हो जाएगा, देवी भगवती का रक्षा कवच हो जाएगा। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं आप सबको अष्टमी और नवमी की हार्दिक बधाई देता हूँ। माँ भगवती आपका कल्याण करें। ओम दुम दुर्गाय नमः, ओम दुम दुर्गाय नमः, ओम दुम दुर्गाय नमः।